हालिलोया सबको जैम सी की स्वागत आप सबका हमारे युटीब चैनल Holy Ghost Productions में डेली वर्ड ऑफ गाड के लिए सबस्क्राब करें हमारे युटीब चैनल Holy Ghost Productions को और बेल आइकन पर क्लिक करके All Automation Set करें आईए आज हम पढ़ते हैं मेरी भश्यवानिय की पुष्टक में से आज की पवित्र वचन को जो परमिस्र के दास अपास्टल अंकुल युश्यव नौला जी और परमिस्र की दासी पास्टर जी सौनिया युश्यव नौला जी के दौरा लिखा गया है आज का वचन है येश्यव मसी के काबिल बनना जेस तरह इप्राणियों की पुष्टक अध्याए 11 के 25 आयत में लिखा है इसलिए कि उसे पाप में थोड़े दिन के सुक भोगने से परमिस्र के लोगों के साथ दुख भोगना और उत्तम लगा मेरे प्रियों इस वचन में मुसा की बात हो रही है जब उसे ये मालूम हुआ कि मैं एक इप्री हूँ और परमिस्र यहोवा का बेटा हूँ तो उसने मिस्र के राजकुमार के पद को छोड़ दिया और मसी के कारण निंदित होने को अपना लिया बाइबल कहती है अगले 40 शाल उसके ट्रैनिंग के रहे सबसे पहले मुसा ने फैसला लिया कि अपना जीवन दुखों में निकालने से अच्छा मैं मसी के कारण निंदित होने के त्यार हूँ बाइबल कहती है उसने फैसला किया कि मैं परमिश्वर के लिए खड़ा रहूँगा अगले 40 शाल पर मिश्वर ने उसे आत्म मिर्तियू सेल्फ टैप में रखने के लिए उसको भेड़ बगरियों को चराने में लगा दिया मेरे प्रियों जब आप कुरूस उठा के आत्म मिर्तियू में चल ले जाएंगे तो आपके जीवन में सबसे बड़ी आसीज आएगी और आपने आप में मरने अपना कुरूस उठाना ये आसा नहीं है अगर आप अपने आप में मरा हुआ सेल पैड देखना चाहते हैं तो परमिश्वर आपको अलग अलग चीजों से दुखों से निरासाओं से वीमारियों से कलेसों से निकालेगा प्रभी मसी ने कहा अगर तू अपना कुरूस ना उठाए तो मेरे काबिल नहीं और कुरूस उठाने का मतलब है अपने आप में मरना अपने आप में मरना यह गह इस्तिती है जब एक विश्वासी ऐसी इस्तिती में पहुँचता है जैसे मूसा पहुचा था और उसने विवार की परवाहा नहीं की उसने वचन की परवाहा की यह होता है अपने आप में मरना बाइबल कहती है कि जब योश्युप 17 साल का था और अपने पिता की भीड बगरियों को चराने के लिए वह जाया करता था तब उसे एक स्वैपन आता है कि उस्वैपन में परमिश्वर उसे बताता है कि वह अपने भाईयों से अधिक उंचा किया जाएगा और उस वैपन के कारण उसके भाई उससे पैर करते हैं और उसे सुख सुखे गड़े में डाल के मारने की कोशिस करते हैं लेकिन फिर वे उसे वहां से निकाल कर मिसर देश में बेश देते हैं और जब पोतीपर के घर में जेल में रहता है तो ये 13 साल उसकी आतमी मुर्द्व के थे इस 13 साल में पर मिश्वर में उसे त्यार किया कि कैसे पर मिश्वर के उपर भरोसार जाए के मिर्तियों के करीब था जब मानसिक रूप परहता तb भी उसने पोतिपर की पत्नी सत्स साहरेविक संब्न बनाने से मना किया वह 3 साल तक मानसिक Twenty रूप से परहता ता अकेला घर से दूर रहता था और जहां गया वहां भी दुशमन थे लेकिन फिर भी बाइबल कहती है ये शुप सब पीस साल का होकर प्रधान मंत्री बना और 110 साल तक जीवित रहा मेरे प्रियों अगर आप अपने आप में मर के प्रभी यिश्व मसी के पीछे चलेंगे और उसकी वचनों पर चलेंगे तब आपका कलेश तो छोटा सा होगा पर तो आपकी महिमा सालों की होगी आमेन यह प्रार्थना आपके द्वारा की जाए सर्वसक प्रिमान प्रमेश्व इस वचन के लिए मैं आपका धन्यवाद करता हूँ प्रमेश्व मैं प्रार्थना करता हूँ कि मैं अपने दुखों और जख्मों पर घमंड करूँगा और अपने जीवन के हर प्रिस्तिती में आ आपको प्लेस आसिशित करेगा उंचा करेगा God bless you all of you प्रमीश आपको प्लेस करेगा